आज 27 सितंबर है और आज ये वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ रात के 10 बजे। 27 सितंबर 1907 को आज ही के दिन शहीद आज़म Bhagat singh की पैदाइश हुई थी और आज उनका जन्मदिन है, आज उनका जन्मतिथि है। तो अभी कुछ देर पहले मैंने Bhagat singh की लाइफ के ऊपर एक बायोग्राफी वीडियो देखी डॉक्टर उज्जवल पाटनी द्वारा। तो शहीद Bhagat singh के कुछ ज़िंदगी के कुछ लाइफ लेसन, कुछ ऐसे कहानियाँ, किस्से जो किसी भी इंसान को झंझोड़ देंगी, किसी भी इंसान के दिल में आग लगाने के लिए काफ़ी है। 23 मार्च 1931 को सिर्फ 31 साल की उम्र में Bhagat singh को फांसी दे दिया गया था। और सबसे शॉकिंग बात आपको पता है कि Bhagat singh को, Bhagat singh चाहते थे कि मुझे फांसी दे, मुझे गिरफ्तार करे और मुझे फांसी दे। दुनिया में कोई भी क्रांतिकारी ऐसा नहीं है जो चाहता हो कि मेरी जान लो और मुझे फांसी दे दो। आखिर Bhagat singh के अंदर इतना पागलपन क्यों था? कहाँ से उनके अंदर इतना पागलपन आया था? जब 12-13 साल की उम्र में Bhagat singh स्कूल जा रहे थे, स्कूल जाते हुए वो जालियांवाला बाग पहुँचे तो वहाँ पे खून से लथपथ शरीर को देखकर उनका रूह कांप गया। वहाँ के मिट्टी को लिए और वो घर जाकर उनके, उन मिट्टी के सामने उसने पूजा की और कसम खा ली कि इन अंग्रेज़ों को इस देश से निकालना है। सोचिए, इतनी छोटी उम्र का बच्चा और इतना बड़ा ज़िद, इतना बड़ा पागलपन, देश को आज़ाद करने की इतनी बड़ी कहानी और इतना आग आखिर कहाँ से आया है Bhagat singh के अंदर? तो Bhagat singh एक ऐसे वाहिद क्रांतिकारी थे जिसने अपने आप को खुद गिरफ्तार करवा लिया और वो चाहते थे कि मैं मर जाऊं ताकि मेरी मौत के बाद से पूरे देश में ये क्रांति फैल जाए, ये आग पूरे देश में फैल जाए। आखिर क्या जुनूनियत थी, क्या जिद थी। दुनिया में कोई ऐसा इंसान आपको मिलेगा कि कोई अपना जान दे दे, कोई अपने आप को न्यौछावर कर दे? Bhagat singh जब जेल में थे तब उनको खूब यातनाएं दी जाती थी, खूब परेशान किया जाता था, खूब दर्द दिया जाता था, खूब सज़ा दिया जाता था। तो किसी ने उससे पूछा कि इतने दर्द, इतना दुख कैसे बर्दाश्त कर लेते हो? तो बोले कि जब दिमाग में अगर गोल क्लियर हो कि मुझे देश को आज़ाद करवाना है तो फिर रास्ते में जितनी भी मुश्किलें आती है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मुसीबतों में भी मज़ा आने लगता है। सोचिए ये किस तरह का पागलपन है, ये किस तरह का जुनून है। और आज हम लोगों को देखिए, हम लोगों को जो आज़ादी फ्री में मिल गई है, हम लोग उसका कैसा दुर्व्यवहार कर रहे हैं और कैसे नकार रहे हैं। सोचिए दोस्तों, अगर Bhagat singh आज ज़िंदा होते और हम लोगों को देख लेते तो वो क्या करते? उनका दिल कितना तड़पता कि आखिर मैंने जिन देशवासियों के लिए अपनी आज जान कुर्बान कर दी और वो लोग आज कैसा कर रहे हैं। ये काफ़ी सोचने वाली बात है, काफ़ी सोच विचार करने वाली बात है।
Bhagat singh कितना जुनूनी इंसान थे और देश के लिए कितने पागल थे, ये आप इनकी एक छोटी सी स्टोरी से जान सकते हो कि जब उनकी माँ ने शादी के लिए उनका रिश्ता देखा और बोला कि बेटे मैंने तुम्हारे लिए रिश्ता देखा है, तो बोले कि मैं शादी नहीं कर सकता, मैंने अपना पूरा जीवन देश को समर्पित कर दिया है। सोचिए दोस्तों, ये आग हम लोगों के अंदर क्यों नहीं है। मैं ये जो बात बोल रहा हूँ ये मेरे दिल से निकल रही है, बिना कोई स्क्रिप्ट फॉलो किए मैं बोल रहा हूँ। और कहीं ना कहीं ये कहानी सुनकर, ये बायोग्राफी सुनकर मेरे दिल में आग लग गई है कि आखिर कैसे इंसान थे Bhagat singh। और मरने से पहले जब किसी को फांसी दी जा रही होती है तो मरने से पहले इंसान चीखता है, चिल्लाता है, रोता है कि काश किसी तरह से कोई मिरेकल हो जाए, ऊपर वाले से दुआ करता है कि काश कोई चमत्कार कर दे कि मेरी जान बच जाए। बट Bhagat singh कैसे इंसान थे, आप सोच सकते हैं कि मरने से कुछ देर पहले भी वो किताबें पढ़ रहे थे। दोस्तों, मेरे दिल में क्या फीलिंग है मैं बयान नहीं कर सकता Bhagat singh के प्रति। अंत में बस इतना कहना चाहूँगा कि Bhagat singh आपको सलाम है कि आप जैसे हस्ती ने हमारे इस देश में पैदा लिया, और हम सबको आप इस बात से माफ़ कर दें कि हमने आपकी इस क्रांतिकारी ज़िंदगी के जो लेसन्स थे हमने उससे कोई फ़ायदा नहीं उठाया, और हम आपने जिस मशक्क़त मेहनत जिस आज़ादी के लिए की हमने उस आज़ादी को ऐसी बर्बाद कर रहे हैं हम, इसके लिए हम लोग हम आपसे माफ़ी चाहते हैं।